नमस्कार दोस्तों कुंडली में ग्रह दोश और भाग्य वृधी पाने के लिए कई रत्न और धातुओं को धारन करने की विधियां बताई गई है उन्ही धातु में से आजम बात करेंगे सोने की सोने के गहने पहनने में अगर कोई सामर्थ नहो तो अधिक तक लोग सोनी के अंगुटी तो पहनते ही है कहते हैं कि इससे जीवन में धंधान्य और सुक सम्रधी का आग्मन होता है लेकिन क्या आप जानते हैं सोने के अंगुटी किस हाथ में और किस उंगली में धारन करनी चाहिए ये बात बहुत माईने रखती है इतना ही नहीं सोना किन लोगों के लिए शुब और अशुब है इस बात का भी वर्णन जोतिस शास्त्र में किया गया है तो आज किस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं तो वीडियो को अंते तक जरूर देखें जोतिस शास्त्र के अनुसार हाथ की तरजनी में सोने की अंगूठी पहनने से एकाकरदा बढ़ती है और व्यक्ति को राज योग की प्राप्ती होती है वहीं अनामिका अंगली में सोने की अंगूठी पहनने से संतान सुख की प्राप्ती होती है अगर आपको सर्दी जुकाम ये सांस की बिमारी है तो कनिष्ठा अंगली में सोने की अंगूठी पहनने से शुब परिणाम मिलते है आगे आपको बता दें कि जोतिशों का कहना है कि सोने की अंगूठी बाएं हाथ में पहनना अशुब होता है बाएं हाथ में सोने की अंगूठी पहनने से जीवन में परिशानी आती है इसलिए अंगूठी को हमेशा दाएं हाथ में ही पहने तो वहीं पुखराज रत्न के साथ सोने की अंगूठी है तो इसे दाएं हाथ के तरचनी उंगली में पहने एक बात और कि कमर से लेकर पैर तक किसी भी अंग में सोने को धारण न करें ऐसा करने से कई तरह की बिमारियां हो सकती है चलिए अब आपको बताते हैं कि किन लोगों को सोने की अंगूठी धारण नहीं करनी चाहिए बता दें कि जोतिस शास्त्र के अनुसार व्रिश, मिथुन, व्रिशिक और कुम्भ राशी के जातकों के लिए सोने के आभूशन पहनना उत्तम नहीं माना जाता है तो वहीं तुला और मकर राशी वालों को कम से कम सोना पहनना चाहिए अगर आप लोहे या कोईले का काम करते हैं तो सोने के आभूशन न धारण करें क्योंकि इस ब्यापार का सम्मंध शनी देव से है इसलिए स्वर्न धातू पहनने से आपको आए दिन ब्यापार में नुक्सान उठाना पड़ता है वहीं गर्ववती वरिद महिलाओं को सोने के आभूशन नहीं पहनना चाहिए बताते चलें की मानिता है कि जिन लोगों की कुण्डी में व्रहसपती ग्रह खराब हो और शनी की दशा सही नहीं हो तो ऐसे लोगों को सोना पहनने से परहेच करना चाहिए अब आपको बताते हैं कि किन राशियों के लिए सोना पहनना लापदायक होता है जो तिस शास्तर का मानना है कि मेश सिहा कन्या और धनोराश्य के जातकों के लिए सोना शुब फलदाई साबित होता है इन लोगों को सोना पहनने से कड़्ज में मुक्ती मिलती है और आए के नए रास्ते खुलने लगते हैं इतना ही नहीं धनलाब के मार्ग खुलते हैं और कार्य सीक्र ही पूरे होते हैं तो दोस्तों सोने के अंगुठी धारन करने से पहले इन नियमों का ध्यान जरूर रखें और किन लोगों के लिए सोना पहनना शुब और अशुब होता है इस बात का भी खयाल रखें कुणली टीवी डेस्क से तान्या की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद